PETROLEUM ENGINEERING से अगर आप GATE एग्जाम लिख रहे हो और आप ये जानना चाहते हो कि Engineering Mathematics के अंदर हमें कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, कौन से चैप्टर्स को छोड़ना है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिटेलिंग में बात करेंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो GATE 2024 IISc Bangalore के ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने ये सिलेबस लिया है GATE P का, पी यानी PETROLEUM ENGINEERING। और यहाँ पर Engineering Mathematics के अंदर कुछ चैप्टर्स आप देख पा रहे हो, linear algebra, calculus, differential equation, complex variable, probability statistics and numerical method. तो ऐसे छह चैप्टर देखने के बाद स्टूडेंट्स को लगता है सर हम आपके कोर्स में जाएँगे, कंटेंट सेक्शन में विजिट करेंगे, आपने तो आठ चैप्टर पढ़ाया है, उसमें से छः ही तो हमें पढ़ना है। तो ऐसा नहीं है। क्यों? देखो ध्यान से। लीनियर अलजेब्रा के अंदर तो सब कुछ आपको करना है। ये तीन टॉपिक को देख करके ये मत सोच लेना कि रैंक कॉन्सेप्ट तो है नहीं, उसका एप्लीकेशन ही सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है। सर हमको तो केले हैमिल्टन थियरम है ही नहीं, उसका एप्लीकेशन ये है। सर हमको तो इनवर्स डिटर्मिनेंट ये है ही नहीं, ये मैट्रिक्स अलजेब्रा है। तो इसलिए जब आप मेरे कोर्स के अंदर जाओगे, लीनियर अलजेब्रा फोल्डर पूरा आपको करना है, कुछ छोड़ना नहीं है, ठीक है जी। फिर जो दूसरी चीज़ है वो है कैलकुलस। कैलकुलस के अंदर भी सब कुछ आपको पढ़ना है, जैसे <clears throat> फंक्शंस के बारे में limit, continuity, differentiability, Taylor series, mean value theorem, integration, partial derivative, total derivative, maximum minimum. तो जो मैंने आपको सिखाया है ये पूरा का पूरा आपको करना है। आप सोच रहे होंगे अरे सर जी उसमें तो डबल ट्रिपल इंटीग्रेशन था नहीं, बस इतना लिखा गया था कि definite proper and improper integration. Double integration, triple integration ये जो है वो इनडायरेक्टली यहाँ पर यूज़ होता है। और ये क्या चीज़ है? ये है वेक्टर कैलकुलस। और ये वेक्टर कैलकुलस अपने आप में एक चैप्टर है जो कैलकुलस के अंदर ही इन्होंने जोड़ के रख दिया, हम्म, जबकि अलग से देना चाहिए था। तो मुझे लगता है ये बात भी क्लियर हो गई that calculus के लेक्चर्स में अगर आपको डबल ट्रिपल की लेक्चर्स दिखाई दे रही है वो भी आपको पढ़नी है, और इनडायरेक्टली कैलकुलस पूरा आपको पढ़ना है। फिर मैंने आपको बता दिया कि वेक्टर कैलकुलस भी पढ़ना है अब, है ना, क्योंकि यहाँ पर इनडायरेक्टली यहाँ पर दिया है, तो वेक्टर कैलकुलस हम पढ़ेंगे। आगे है डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसके अंदर ऑर्डिनरी हो गया, फिर ऑर्डिनरी के बाद पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया, ये सब आपको करना है। इन शॉर्ट यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन का फोल्डर अगेन पूरा आपको पढ़ना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है। अच्छा, मजे वाली बात क्या है डिफरेंशियल इक्वेशन में, छोटू सा दे दिया लैप्लास ट्रांसफॉर्म। ये ट्रांसफॉर्म थियरी का पार्ट है, ये कोई एक टॉपिक नहीं है, ये एक चैप्टर है अपने आप में। तो यहाँ पर आपको ट्रांसफॉर्म थियरी में जाना है, लेक्चर्स में जाना है और लैप्लास ट्रांसफॉर्म पार्ट फोर तक देखना है। और सर जी ये फूरियर सीरीज क्या करे, ये भी पढ़ना है क्या? नहीं, ये नहीं पढ़ना है, ये आपके लिए ओमिट है, ये मैंने नीचे लिखा है, ठीक है जी। तो चलो कुछ तो आपके लिए ओमिट है, फूरियर सीरीज आपको नहीं पढ़ना है। अब आगे बढ़ते हैं। कॉम्प्लेक्स वेरिएबल के अंदर सिर्फ बेसिक्स ऑफ कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है, कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन नहीं करना है आपको, ये भी ओमिट हो गया। तो जब मेरे कॉम्प्लेक्स वेरिएबल वाले फोल्डर में जाओगे, लेक्चर्स में जाओगे, मैंने तो सब कुछ सिखाया है, पर आपको करना है वन एंड टू, यहाँ तक ही, इसके नीचे नहीं जाना है, ठीक है जी। ये बात क्लियर हो गई।
उसके बाद तो प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स में सब कुछ करना है, बेसिक्स ये हो गया, ठीक है, फिर ये स्टैटिस्टिक्स हो गया, ये रैंडम वेरिएबल, ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ये लीनियर रिग्रेशन, ठीक है, तो कोरिलेशन रिग्रेशन सब कुछ आपको करना है जो मैंने सिखाया है बेसिकली प्रोबेबिलिटी फोल्डर के अंदर, everything from, uh, first lecture to last lecture. Numerical method भी आपको सब कुछ करना है, कुछ छोड़ना नहीं है। तो बेसिकली कंक्लूजन ये रहा कि जब आप मेरे कोर्स के अंदर जाओगे 8 चैप्टर आपको दिखाई दे रहे हैं और 8 के 8 चैप्टर्स आपको है, ठीक है, पर पॉइंट ये है कॉम्प्लेक्स वेरिएबल में डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन नहीं है, ठीक है, ये बात क्लियर है। ट्रांसफॉर्म थियरी में फूरियर सीरीज नहीं है। इसके अलावा क्या नहीं है, इसके अलावा तो सब कुछ है, कुछ भी आप छोड़ नहीं सकते। तो मुझे लगता है अब आपको PETROLEUM ENGINEERING में क्या-क्या चीज़ पढ़नी है, क्या चीज़ छोड़नी है, ये समझ में आ चुका है। So that's it for today, meet in the next video, up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.